ओके स्टूडेंट्स हम लोग चैप्टर थ्री कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम लोग को देखना है चैप्टर फोर फ्रैक्शनल नंबर तो इसको स्टार्ट करने से पहले हम लोग फ्रैक्शनल नंबर होता क्या है वो देख लेते हैं। देखो फ्रैक्शनल नंबर हम लोग को ये जानना चाहिए कि फ्रैक्शनल नंबर वो होता है जिसमें न्यूमरेटर हो और क्या हो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर होना चाहिए और डिनोमिनेटर होना चाहिए, ठीक है? तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर होगा, वही क्या होगा? फ्रैक्शनल नंबर होगा। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे? फ्रैक्शनल नंबर तो फ्रैक्शनल नंबर का भी बहुत सारा टाइप होता है, जैसे equivalent fraction improper fraction like fraction unlike fraction proper fraction unlike fraction mixed fraction इतना फ्रैक्शन होता है, ये हम लोग को जानना चाहिए, तभी हम लोग चैप्टर सॉल्व कर पाएँगे, ठीक है? तो हम लोग देख लेते हैं इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होता है। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन उस फ्रैक्शन को बोलते हैं fraction which express the value the same part of whole are called जैसे वन बाई टू है तो ये पूरा ही वन बाई टू के इक्वल होना चाहिए। जैसे होता है कि नहीं, जैसे ये तो वन बाई टू है, सबसे स्मॉलेस्ट नंबर इसमें क्या है वन बाई टू तो टू बाई फोर भी वन बाई टू होना चाहिए। जैसे हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं सेम नंबर किससे? टू से डिवाइड कर सकते हैं। टू वन जा टू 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 जा फोर। तो देखो टू बाई फोर भी इक्वल आया वन बाई टू के। अब वैसे ही फोर बाई एट को भी डिवाइड करके चेक कर लेंगे। फोर बाई एट दोनों ही किसके टेबल में आता है? हम लोग डिवाइड कर सकते हैं फोर से ही डायरेक्ट, है ना? क्योंकि फोर वन जा फोर हो जाएगा और फोर टू जा एट। तो देखो यहाँ भी वन बाई टू आया, यानी कि four by eight is equal to one by eight. अब एट बाई सिक्सटीन को भी हम लोग चेक कर सकते हैं। एट बाई सिक्सटीन दोनों ही एट के टेबल में आता है। तो एट वन जा एट एट टू जा सिक्सटीन। देखो इन सबको जब मैं डिवाइड की तो वन बाई टू आया है। इस टाइप के नंबर को मतलब टोटल एक सीरीज़ में जो नंबर दिया हुआ है उसको हम लोग डिवाइड करते हैं तो जो स्मॉलेस्ट नंबर है उसके इक्वल आता है। इक्वल आता है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। ठीक है? अब improper फ्रैक्शन किसको बोलते हैं? Fraction whose numerator are greater than numerator तो ये ऊपर वाले को बोलते हैं, डिनोमिनेटर नीचे वाले को। तो जिसका भी न्यूमरेटर बड़ा रहेगा, ग्रेटर रहेगा डिनोमिनेटर से, वही क्या होगा? Improper फ्रैक्शन। ठीक है, न्यूमरेटर ग्रेटर होना चाहिए डिनोमिनेटर से, मतलब डिनोमिनेटर क्या हो? स्मॉलर हो और न्यूमरेटर क्या हो? ग्रेटर हो, तभी वो क्या कहलाएगा? Improper फ्रैक्शन। और प्रॉपर में जस्ट अपोजिट हो जाएगा। प्रॉपर में क्या होगा? न्यूमरेटर छोटा होना चाहिए डिनोमिनेटर से, समझ गए? अब देखो लाइक फ्रैक्शन किसको बोलेंगे? जिसका भी डिनोमिनेटर सेम हो। देखो डिनोमिनेटर सेम सेम है, यानी कि लाइक फ्रैक्शन। अनलाइक में अलग अलग रहेगा डिनोमिनेटर, तो ये अनलाइक फ्रैक्शन। और यूनिट फ्रैक्शन में क्या होगा? यूनिट मतलब होता है वन, तो जिसका भी आप लोग न्यूमरेटर देखोगे, न्यूमरेटर वन है, वो क्या है? यूनिट फ्रैक्शन। और मिक्स्ड फ्रैक्शन इसको बोलते हैं। जैसे इसी को हम लोग three whole one by ten, eight whole one by five, one whole one by two, two whole three by four, इस टाइप का नंबर जो दिखेगा, जैसे कि ये ये कौन सा नंबर है? ये improper फ्रैक्शन है। देखो improper fraction written as combination of whole and proper fraction. Improper fraction को, improper फ्रैक्शन हम लोग पढ़ चुके हैं, किसको बोलते हैं? जिसका न्यूमरेटर बड़ा हो डिनोमिनेटर से। जब इसको हम लोग इस फॉर्म में लिख दें, कैसे लिख सकते हैं? थ्री बाई टू दिया है, मान लो ये improper है, इसको हम लोग ये जो नीचे वाला टू है उससे थ्री को डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है? क्योंकि जब जब ये improper फ्रैक्शन होगा, मतलब कि डिनोमिनेटर जो छोटा होगा न्यूमरेटर से, तभी तो हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। अगर ये बड़ा रहता तो डिवाइड नहीं कर पाते। तो टू वन जा टू, थ्री में से टू माइनस किए तो वन। अब इसी को हम लोग लिखेंगे, जो जो बचा है ना, ये रिमाइंडर इसको ऊपर लिखेंगे, जो कोसेंट आया है उसको सामने लिखेंगे, जिससे डिवाइड किया है उसको नीचे। तो इसको हमने कैसे लिख दिया? ऐसे लिख दिया, one whole one by two. इसको पढ़ते कैसे है? One whole one by two. ठीक है? इस टाइप के फॉर्म को हम लोग बोलते हैं मिक्स फ्रैक्शन। इसको भी अभी आपको मैं बताती हूँ, समझ में आ जाएगा। देखिए नाउ रिटर्न इक्विवेलेंट फ्रैक्शन इसी का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बोल रहा है। Two upon six four upon twelve six upon eighteen इसका हम लोग को इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखना है। तो टू का टेबल लिख दे, लिखते जाएँगे। टू वन जा टू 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 जा फोर टू थ्री जा सिक्स हो गया। टू फोर जा क्या हो जाएगा? एट टू फाइव जा टेन टू सिक्स जा ट्वेल्व टू का टेबल लिख दिया। अब नीचे सिक्स का टेबल है। सिक्स वन जा सिक्स सिक्स टू जा ट्वेल्व सिक्स थ्री जा एटीन सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर सिक्स फाइव जा थर्टी सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स ये हो गया इक्विवेलेंट फ्रैक्शन अब आप लोग सबसे छोटा नंबर यहाँ पर टू बाई सिक्स है, चाहो तो चेक कर सकते हो, फोर और ट्वेल्व को डिवाइड करोगे तो भी आ जाएगा टू अपॉन सिक्स सिक्स और एटीन को डिवाइड करोगे तो भी आ जाएगा टू अपॉन सिक्स। तो ऐसा नंबर को हम लोग इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बोलते हैं। जब हम लोग सबको डिवाइड करें तो हम लोग जो स्मॉलेस्ट नंबर दिया रहता है सबसे सामने में उसके इक्वल आ जाए तो वही क्या है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। अब जैसे ये सीरीज़ दिया है, हम लोग को बोल रहा है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो तो यहाँ वन का टेबल है, वन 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 जा वन वन टू जा टू, वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर, वन फाइव जा फाइव, वन सिक्स जा सिक्स। अब नीचे सेवन का टेबल है, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा twenty eight, seven three seven five जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। सेम ऐसे यहाँ फाइव का टेबल लिख देंगे तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बन जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी। वैसे यहाँ नाइन का टेबल है, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव और नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। ये बन गया इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। कभी भी देगा ऐसे क्वेश्चन इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बोलेगा तो ऊपर का टेबल नीचे का टेबल लिखते जाना बस, ठीक है। अब convert following into improper fraction, the first is done for you. First वाले को ये मिक्स फ्रैक्शन है, ये मिक्स फ्रैक्शन है, ठीक है। इसको कैसे पढ़ते हैं, three whole one by five. इसको बोला है improper फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। improper फ्रैक्शन हम लोग पढ़ चुके अभी, जिसका न्यूमरेटर बड़ा हो, numerator is greater than denominator, इसको बोलते हैं improper फ्रैक्शन। देखो यहाँ न्यूमरेटर ग्रेटर है डिनोमिनेटर से, तो इसको बनाते कैसे हैं, देखो इस सेवन को, ये जो हमारा डिनोमिनेटर का सेवन है उसको हम लोग इस होल वाले फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और ये जो वन है उससे क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे और नीचे में रहने देंगे सेवन। तो फाइव सेवन जा क्या होगा, thirty five plus one upon seven. देखो थर्टी फाइव में वन ऐड किए तो थर्टी सिक्स आया सेवन, यानी कि हम लोग इसको लिख सकते हैं five whole one by seven को थर्टी सिक्स बाई सेवन और thirty six by seven improper fraction है क्योंकि इसका डिनोमिनेटर स्मॉलर है न्यूमरेटर से, न्यूमरेटर ग्रेटर है डिनोमिनेटर से, इसको सेटिस्फाई करता है। ये कौन सा फ्रैक्शन है, improper, और हम लोग को वही कन्वर्ट करने बोला था। अब देखो ये लिखा है thirty three whole one by three, अब इसको भी वैसे लिख सकते हैं, इस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे ए वाले थर्टी थ्री से और ये जो ऊपर का प्लस इससे प्लस करेंगे और नीचे थ्री को रहने देंगे। तो थर्टी थ्री थ्री जो नाइन्टी नाइन होता है, उसको प्लस करेंगे ये वाले वन से जो बचा हुआ है, ब्रैकेट सॉल्व किए, मल्टीप्लाई किए, फिर जो बाहर में प्लस वन है उससे ऐड किए और नीचे थ्री रहने दिए। Ninety nine plus one hundred हो जाएगा अपॉन थ्री। देखो इसमें भी डिनोमिनेटर छोटा है ना, ये improper फ्रैक्शन है। तो हमने इसको ऐसे कन्वर्ट कर दिए improper फ्रैक्शन में। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मिक्स्ड फ्रैक्शन मिक्स्ड फ्रैक्शन है ये, ठीक है? देखो, अभी हमारा लास्ट नंबर है ये वाला, फिर ये वाला कंप्लीट हो जाएगा हमारा। देखो, यहाँ पास क्या लिखा है? Two to the power sorry two whole two by nine तो इसमें भी क्या करेंगे? इस नाइन को इस वाले टू से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये जो ऊपर वाला टू है उससे प्लस करेंगे और नीचे में नाइन रहने देंगे। तो नाइन टू जा क्या हो जाएगा हमारा? एट्टीन ठीक है? और प्लस टू का टू ही है और नीचे में क्या है? नाइन तो एट्टीन प्लस टू क्या होता है? ट्वेंटी अपॉन नाइन हो जाएगा हमारा आंसर। ये improper फ्रैक्शन है क्योंकि डिनोमिनेटर छोटा है न्यूमरेटर से। सेम ऐसे ही हम लोग इसको भी बना सकते हैं, ठीक है? अब देखो ये ये हमारा improper दिया हुआ है, उसको मिक्स में कन्वर्ट करना है। जैसे हम लोग इसको दिया था, इसको improper में कन्वर्ट किया, अब improper को मिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो उसके लिए डिवाइड करना पड़ता है। देखो, इस सेवन को हम लोग फिफ्टी से डिवाइड किए तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन रिमाइंडर बचा। इस वन रिमाइंडर को सबसे ऊपर लिखते हैं, जो आंसर आता है उसको साइड में लिखते हैं और जिससे डिवाइड करते हैं, जिससे डिवाइड करते हैं उसको वहीं रहने देते हैं। जैसे डिवाइड इससे नाइन से किया है तो नाइन यही रहेगा। अब नाइन से हम लोग इसको डिवाइड किए हैं किसको? इलेवन को। तो चेक कर लेते हैं, देखो नाइन से हम लोग डिवाइड कर रहे हैं इलेवन को, है ना? तो नाइन वन जा नाइन, टू बचा। ये जो टू रिमाइंडर है उसको ऊपर लिखेंगे और ये जो वन कोसेंट आया है उसको साइड में, और जिससे डिवाइड किया है वो वहीं रहेगा। सेम वैसे एट से डिवाइड कर रहे हैं तो एट यहीं रहेगा। अब एट से ट्वेंटी थ्री को डिवाइड किए हैं तो क्या आ जाएगा? एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो एट टू जा क्या हो जाएगा हमारा? सिक्सटीन। तो एट में से सिक्स माइनस करेंगे तो क्या आएगा? टू। और अच्छा एट फोर एट थ्री जा ट्वेंटी फोर लिख सकते हैं ना? ट्वेंटी फोर, एट में से फोर माइनस करेंगे तो क्या आएगा? फोर। तो ये एट तो यही है, ये जो थ्री आंसर आता है उसको साइड में लिखते हैं और जो रिमाइंडर नीचे बचा रहता है उसको सबसे ऊपर, तो three whole four by eight आया इसका आंसर। वैसे seventy eight by seven, seventy eight by seventeen को भी डिवाइड कर सकते हैं। सेवेंटी एट को सेवेंटी एट से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? सेवनटीन सेवनटीन टू जा तो नहीं होगा, सेवनटीन सिक्स जा भी नहीं होगा, सेवनटीन फोर जा, है ना? सेवनटीन फोर जा करेंगे तो आ जाएगा हमारा सिक्सटी एट आ जाएगा, ठीक है। अब इसको माइनस करेंगे तो एट में से एट ज़ीरो, सिक्स में से वन, सिक्स में से सेवन में से सिक्स वन, तो क्या आया? फोर आंसर आया, उसको साइड में लिखते हैं, टेन रिमाइंडर आया उसको सबसे ऊपर और जिससे डिवाइड करते हैं उसको नीचे।
समझ गए? तो हमारा ये कंप्लीट हो गया। अब हम लोग देखते हैं fill in the blanks. Fill in the blanks में हम लोग को कुछ भी नहीं करना है। Fraction having same denominator are called, जिसका डिनोमिनेटर सेम होगा, डिनोमिनेटर सेम होगा उसको क्या बोलते हैं? लाइक फ्रैक्शन। तो हम लोग यहाँ लिख देंगे लाइक फ्रैक्शन। अब बोला है a fraction number whose numerator is greater than denominator, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा उसको improper फ्रैक्शन बोलते हैं। तो यहाँ लिख देंगे improper फ्रैक्शन। ठीक है, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा उसको क्या बोलते हैं? Improper fraction. अब ये बोला हमारा क्वेश्चन नंबर सी, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जिसका भी न्यूमरेटर सब में वन है तो उसको क्या बोलते हैं? यूनिट फ्रैक्शन। और इसको कैसे पढ़ते हैं हम लोग? Three whole one by eight, तो इसमें होल नंबर भी है और प्रॉपर नंबर भी है, प्रॉपर फ्रैक्शन भी है, तो मिक्स हो गया, इसलिए मिक्स नंबर। और एट बाई नाइन, और यहाँ पास क्या लिखा है? सेवेंटी टू, इसको बॉक्स को भरना है हम लोग को, तो ये बॉक्स को भरना है मतलब इक्विवेलेंट है, इक्वल का साइन लगा है मतलब इक्वल, यानी कि एट बाई नाइन के इक्वल इधर भी होना चाहिए। तो हम लोग नाइन का टेबल कितना बार पढ़ेंगे तो सेवेंटी एट आ जाएगा, नाइन एट जा सेवेंटी एट, तो एट, तो अगर हम लोग नाइन एट जा सेवेंटी एट किए हैं, नाइन को मल्टीप्लाई करे हैं एट से तब ना सेवेंटी टू आया है, तो वैसे ही हम लोग नाइन को जब एट से मल्टीप्लाई करके सेवेंटी टू लाए हैं तो एट को भी एट से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, क्योंकि हम लोग नाइन को एट से किए हैं, नीचे वाले नंबर को एट से मल्टीप्लाई किए हैं तो ऊपर वाले नंबर को भी एट से मल्टीप्लाई किए हैं तो क्या आया सिक्सटी फोर, तभी ये क्या बनेगा इक्विवेलेंट। आप लोग चाहे तो सिक्सटी फोर और सेवेंटी टू को डिवाइड करोगे तो आप लोगों का आंसर भी आएगा एट बाई नाइन। ठीक है, तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे वर्कशीट वन।